इंसानियत को शर्मसार करने के लिए ये तस्वीर काफी है जहां ये युवक बड़े ही ताव के साथ एक आदिवासी युवक पर पेशाफ करता नज़र आ रहा है हलागि जब किसी ने ऐसा होते देखा तो घटना का वीडियो बना लिया और अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है ये घटना MP के सीधी जिले की बताई जा रही है वहीं सोशल मीडिया की ताकत इस कदर धाई कि MP के CM शिवराज सिंग चोहान ने खुद इस पर कारवाई करने की मांग की है वीडियो में मौझूद आरोपी BJP विधायक किदारनाच शुकला का प्रतिनिदी बताया जा रहा है जैसे ही विपक्षी पार्टियों को पता लगा तो उन्होंने ट्विटर पर BJP की रेल बनाना शुरू कर दिया BSR पार्टि के नेता YSR ने वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा मध्यप्रदेश में आदिवासी युवाउं पर पेशाप करते दिखे BJP विधायक के करीबी प्रवेश शुकला लेकिन इस खबर का एक और खतरनाक पहलू है जहां वीडियो में मौझूद पीडित ने ऐसा कुछ भी होने से इंकार कर दिया है ऐसे में लोगों का कहना है कि कहीं न कहीं पीडित अपनी आवाज उठाने से घबरा रहा है आला कि CM शिवराज सिंग चोहान के आदेश पर आरोपी को मंगलवार राथ ही गिरफतार कर लिया गया था लेकिन फिलाल इस पूरे मामले ने मध्यप्रदेश की सियासत में गर्मा गर्मी का माहौल कर दिया है एक मासूम आदिवासी के उपर हुए अत्यचार को भी दिसंबर में होने वाले CM इलेक्शन के लिए ट्रम कार्ड बनाया जा रहा है आपका क्या कहना है इस पूरे मामले पर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं